नमस्कार, आज हम जो गेम देखने वाले हैं वो डिंगलेर हैं और विधित गुजराती के बीच हुआ था, जो कि टाटा स्टील रापेड में वदक वलकता में, तो हम लोग क्विकली गेम विंडो की दरब जाते हैं, इस गेम में एक सिच्वेशन आई थी जहां पे हम लोग स करना था कि आपको KF4 जाना है, यहां फिर आपके पास KH5 का भी एक ऑप्शन है, जिसमें एक्चुली रूख G5 के बाद, पॉन मर रही है F5 की, लेकिन स्टिल आफ्टर KH6, रूख इंटू F5, KG6, यहां पर आप देख सकते हैं कि वाइट एक डबल अटक क्रेट कर रहा ह जिसमें की नीचे मेट लगी हुए है, और F5 पर रूख मर रहा है, लेकिन लखी लिए इधर रूख B5 अविलेबल था और शायद विदू ने यही देखके कंटीनू किया हूँ इसमें, लेकिन यहां पर एक बहुत अच्छा मुआ है, आप पॉस करके भी देख सकने हैं कि क यहां कर सकता है, बिकाज मुझे लगता है डिंगलर ने शायद यह मूह देखा हूंगा जब उसने किंग एच फाई के लिए गया हूंगा, तो रूख D6 खिला यहां पर वाइट ने, रूख G5 चेक अनली मुथा, अदवाइस आप रूख D6 को रूख इन्टू डिस नहीं म जो की एक एंडिंग का पार्ट है, और डेफिनेटली आप देख सकते हैं, बीफोर थोड़ा वीक है, आफ्टर किंग F8, वाइट के पास एक रूट दिखाने की कोशिच किया है, मैंने की वाइट कैसे इंप्रोवाइस कर सकता है इस पोजिशन में, तो इवेंट फोर किंग F5, किंग E8, किंग 2 E5, अभी एक्चुली रूट D2 के बाद एक क्लियर बाद थी कि आप रूट A4 नहीं जा सकते हैं, विकास रूट A4 को कोई पॉइंट नहीं बनता है, विकास इवें सिंप्ली प्ले किंग D7, और आप कभी भी रूट B4 मारोंगे, तो A2 मार देंगा, ए ब्लाक को यह रिसाइड करना है कि आपको D5 छोड़ना पड़ेंगा, यहां फिर 2nd rank, रूट H2 के ला, विकास रूट D6 में मुझे लगता है रूट A4 और रूट B6 के बाद किंग D4 आ रहें, किंग C7, किंग C5 और डेफिनेटली यह पॉन मरने वाली है, जिसमें दो पॉन पॉजिशन वो जीतना चाहिए, लेकिन आफ्टर किंग E3, वाइट ब्लाक ने रूट H2 के ला, किंग 2D4, किंग C8, किंग 2C5, किंग B8, और फाइनली आफ्टर रूट A4, एक बाद क्लियर है कि B4 का पॉन मरने वाला है और दो पॉन के साथ विसी एक पॉजिशन क्लियर भी विनिंग होनी चाहिए, बिकास आफ्टर किंग C7, रूट A7 चेक दिया, किंग B8, रूट A5, रूट A4 वापस के ला, बहुत बार रिपीटेशन इसली भी करते हैं, लोग क्योंकि टाइम प्रेशर होता है, तो टाइम आपको इंक्रीज हो जाता है उपना जितने भी से आपको और मूँ के लिए मिलते हैं, तो किंग C7 के ला, फिर से ब्लैक ने, किंग इंटो B4, डेफिनेटली वाइट थर्ड मूँ रिपीट नहीं करने वाला था, किंग इंटो B4 के ला, किंग B6, रूट A8, किंग B7, रूट A5 इस बार, एक मूँ इंप्रूव कर लिया, र रूट H4 चेक, किंग A3, अब एक बात क्लियर है कि B1 हमेशा शेल्टर देता रहेंगा, मतलब आप यह होरिजोंटल चेक्स दोंगे, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, सिर्फ एक बात क्लियर है, कि रूट दूर रखना चाहिए, रूट H3 खेला, रूट G5, हम हमेशा बिगिनर लोग बहुत बार यहां, इंटर्मेटियर प्रेयर भी कभी कभी मिस्टेक करते हैं, कि रूट को बहुत पास रखते हैं, अपोनेंट के किंग के, लेकिन थोड़ा दूर रखना चाहिए, किंग B6, A5 चेक, यह प्रोसेस आप 6-3 तक कर सकते हो, हमेशा A5 च चेक, किंग टू B7, A6 चेक, किंग टू A7, B4, अब अब अगर रुक A1 चेक दोंगे, तो डेफिनेटली किंग B5 अवेलेबल है, रुक F5 नहीं खेल सकते हैं, किंग B5 खेल सकते हैं इदर, और डेफिनेटली इस पोजिशन में भी बाद में रुक जी से होना कि यह विन हो बट B4 को रुक H5 खेला, विरिद ने, और यहां पर B5 खेला, जिसमें रुक F5 आगे, अभी किंग A5 के बाद एक बाद क्लियर है कि, नेक्स्ट मू जो है वो रुक G7 चेक आ सकता है, तो यहां पर रुक F8 खेला, एक्चली यहां पर पैसर डुफेंस जो है वो चलना नहीं चाहिए, बिकॉस आफ्टर रुक G7, किंग B8 खेला, ब्लैक ने, यहां पर यह एक ट्रिक थी कि, क्यों किंग B8 खेला, किंग A8 भी खेल सकते थे, बट उसमें शायद A7 इतना फोर्स फुली नहीं खेलता, कोई भी, A7 तोड़ा टेम्टिंग लगता है इनिशली, लेकिन य नहीं होनी चाहिए, लेकिन इस पोजिशन में यहां पर A7 खेल दिया, डिंक ले रहने, जो कि मुझे लगता है कि इस गिम में बहुत बड़ी मिस्टेक थी, और जब मैं चस्ट 24 पर और बाकी इस पर देख रहा था मैं लाइव कमेंटरी, तब स्वीडलर और बाकी लोगों बाता कि A7 सच में खेल दिया, क्योंकि इस कंडिशन में डेफिनेटली दो पोन आप पोजिशन आप किसी 2-8-0-0 प्लेयर से एक्सपेक नहीं करेंगे कि आप कि वह ऐसे मिस्टेक्स करेंगा, लेकिन कभी-कभी हो जाती है, मिस्टेक्स सभी प्लेयर से होती है, तो हम लोग क्विकली गेम की तरफ जाते हैं, इस पोजिशन में आप देख सकते हैं कि आफ्टर A7, किंग A8 आगया, ब्लाक, B6 केला, रुक F5, किंग A6, और यहां तक आते आते दिंगलियरिंट को यह रियलाइज हो गया था, जैसे ही जैसे ही उसमें B6 केला था, कि बहुत बड़ी मि एक्साइटमेंट नहीं थी, इवन विजिट के फेस पे भी इतनी एक्साइटमेंट नहीं थी कि कैसे वो एक्दम से लूजिंग पोजिशन में से वापस आगया, विकास आफ एसेवन, लेकिन यहां पर शायद यह जो है वीडियो खतम नहीं होना चाहिए, और हमको इसको द है तो डॉरिट्स की इंडियो मैन्यूल यहां फिर ग्रिवास का एक बूक आता है प्राक्टिकल इंडियो उनको फोलो कर सकते हैं और उनमें यह पोजिशन दिये हो है कैसे जीतने के लिए लेकर हम क्विकली देख लेते हैं कि इसमें सोलूशन के है मेरे सब से जो बेस्ट है वह है वह है B6 और डेफिनेटली इसमें अगर रूक F5 चेक देता है तो किंग B4 रूक F4 चेक किंग C5 और आप इस रूट के तुरू B4 C5 D4 E5 जाके इसको आप पकड़ सकते हैं रूक को और डेफिनेटली उसके बाद जो है सीरीज ऑफ चेक्स बंद हो जाएंगे उसके जोनषा जोन खर्ण करके रूक की जाके एक्सचेंज कर दो क्योंकि किसी भी प्रकार कर का कोई मेटिंग जो स्टेल मेट का जो सिक्वेंस है वो नहीं आ सकता है और हमेशा दो बाउन जो है वो हमारे पास मेट क्रियेट करने के लिए तो आप रूक उपर नहीं ले सकते है एच सेवन चेक नहीं आ रहा है विकाज हमेशा उसको शेल्टर है तो यह मुझे लगता है कि सबसे एजिएस्ट वर्जन है अगर आपको पास रूक और नाइट पॉन है कोई भी दोस्त कोई भी साइड में इस जी फाइल और फाइल में पॉन है या ए और बी में यह सबसे ज़्यादा हम लोग अनालेसिस करें इन पॉजिशन में बहुत जल्दी मिलते हैं वाई थैंक यू